हेलो फ्रेंड्स, मैं Shikha आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करती हूँ। आज हम गुलाब जामुन बनाएंगे।
Audio Jungle. Audio Jungle.
आइए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले 100 ग्राम पनीर लेंगे और उन्हें कद्दूकस कर लेंगे। अब 250 ग्राम mawa लेंगे और उसे मिला लेंगे। अब इसमें 50 ग्राम मैदा और आधी चम्मच बेकिंग पाउडर डालकर मिला लेंगे। अब इसे तब तक मसलते रहेंगे जब तक इसका स्मूथ डो बनकर तैयार ना हो जाए। हथेली की सहायता से इसको अच्छे से मसलते हुए इसका डो तैयार करेंगे। देखिए सॉफ्ट सा डो बनकर तैयार है। अब इसे साइड से रख देंगे। अब हम चाशनी बनाएंगे। इसके लिए एक बर्तन को गैस पे गरम करेंगे और उसमें 700 ग्राम चीनी और 750 मिलीलीटर पानी डालकर मिला लेंगे और इसे उबलने देंगे। जब चीनी अच्छे से घुल जाए तब इसमें 2 चम्मच दूध डालेंगे। हम दूध इसलिए डाल रहे हैं ताकि चीनी की सारी गंदगी ऊपर आ जाए और हमारी चाशनी क्रिस्टल एंड क्लीन हो जाए। देखिए चाशनी की गंदगी ऊपर आ चुकी है। अब हम इसे निकाल लेंगे।
अब हम गैस को कम कर देंगे और चाशनी को और उबलने देंगे। देखिए, चाशनी में चिपचिपापन आ गया है, यानी हमारी चाशनी बनकर तैयार है। अब हम गैस बंद कर देंगे। अब हम डो से गुलाब जामुन बना लेंगे। अब हम यहाँ फिलिंग के लिए सफ़ेद इलायची के दाने और बड़ी इलायची के दाने का यूज करेंगे। अब हम हाथ में थोड़ा सा डो लेंगे और उसमें दोनों फिलिंग को भरकर उसे गुलाब जामुन की शेप देंगे। ध्यान रहे, इसे बनाते समय इसमें कोई भी दरारें ना बने। ये एकदम स्मूथ और सॉफ्ट सा दिखना चाहिए। इसी तरीके से बाकी गुलाब जामुन भी बना लेंगे। गुलाब जामुन सारे बनकर तैयार हैं। हमने पहले ही घी को गर्म होने के लिए रख दिया था। अब हम इसमें गुलाब जामुन को फ्राई कर लेंगे। ध्यान रहे, हम कलछी को गुलाब जामुन से नहीं लगाएंगे, बस तेल को हिलाते हुए हम गुलाब जामुन को फ्राई कर लेंगे। अगर आपका गुलाब जामुन फटने लगे तो डो में थोड़ा मैदा और मिलाकर और अच्छे से बाइंडिंग करके आप दोबारा से गुलाब जामुन बना सकते हैं। गुलाब जामुन गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं और हमारी चाशनी भी हल्की गुनगुनी हो चुकी है। अब हम उसमें गुलाब जामुन को डाल लेंगे। गुलाब जामुन को चाशनी में 1 घंटे रखने के बाद ही इसे सर्व करेंगे। अब हम इसे काट के देख लेते हैं कि ये कितने सॉफ्ट बने हैं। देखिए, ये कितने सॉफ्ट लग रहे हैं। आप इसे बाजार से खरीदने की जगह घर पे आसानी से बना सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को LIKE और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।